मेरे प्यारे दोस्तों, आप सबका मेरे चैनल Story Lovers में स्वागत है। अगर आपको मेरे चैनल की स्टोरी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर करिए। लास्ट पार्ट में हमने सुना था कि विंग लेंजा के लैब में सो गया था। अब आगे कुछ समय बाद केबिन का दरवाज़ा खुलता है। लेंजा की सेक्रेटरी आवाज़ करने ही वाली थी कि लेंजा अपनी आंखों से उसे रोक देता है। वो अपनी आंखों से ही मना कर रहा था शोर करने के लिए। लेंजा बड़े ही प्यार से विंग को अपने बाहों में उठाता है और उसे सोफे में सुला देता है। फिर वो सेक्रेटरी के पास जाता है और पूछता है, क्या काम है? सेक्रेटरी कहती है, सर मीटिंग स्टार्ट होने वाली है और आपका जाना ज़रूरी है। लेंजा कहता है, ठीक है मैं अभी आता हूँ, तुम सब कुछ अरेंज करो। फिर लेंजा विंग के पास जाता है और उसके माथे पर किस करता है। फिर लेंजा मीटिंग के लिए निकल जाता है। कुछ समय बाद वेंचो लेंजा के ऑफिस पहुंच जाता है। वेंचो लेंजा के कैबिन में पहुंचकर अंदर आने की परमिशन मांगता है। विंग जब कैबिन के बाहर से आवाज़ सुनता है तो उसकी नींद खुल जाती है। विंग अपने आसपास देखता है तो उसे लेंजा कहीं भी नहीं दिख रहा था। विंग कहता है, ये कहाँ चला गया, मुझे बिना बताए। अब मैं क्या करूँ, जो बाहर है उसे अंदर आने की परमिशन दूँ या नहीं? कुछ समय सोचने के बाद विंग अंदर आने की परमिशन दे देता है। जैसे ही केबिन का दरवाज़ा खुलता है, सामने वेंचाओ खड़ा था, जिसके दोनों हाथों में प्लास्टर चढ़ा हुआ था। विंग सोचता है, ये तो लेंजा का कजन ब्रदर है जिसने उस दिन उसे हक किया था, लेकिन इसके हाथों को क्या हुआ, क्या इसका एक्सीडेंट हुआ है? विंग वेंचाओ को देखकर अपने ही ख्यालों में गुम था। इधर जब वेंचाओ ने विंग को देखा था वो भी सरप्राइज था कि आखिर ये ओमेगा ऑफिस में क्या कर रहा है। फिर वेंचाओ चुप्पी को तोड़ते हुए पूछता है, नूना आप यहाँ क्या कर रहे हो? विंग अपने ख्यालों की दुनिया से बाहर आता है और कहता है, मैं घर में बोर हो जाता हूँ इसलिए वो मुझे ऑफिस लेके आए हैं, लेकिन तुम्हारे हाथों को क्या हुआ, क्या तुम्हारा एक्सीडेंट हुआ है? वेंचाओ कहता है, नहीं नूना, मेरा एक्सीडेंट नहीं हुआ, आपके हस्बैंड ने मेरे दोनों हाथ तोड़ दिए और मैं पूरे चार दिन से हॉस्पिटल में था। मैं कल ही हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हुआ हूँ। विंग सरप्राइज होते हुए कहता है, उन्होंने तुम्हारे दोनों हाथ तोड़ दिए, लेकिन क्यों, तुमने ऐसा क्या किया था? वेंचो हिचकिचाते हुए कहता है, मैंने आपको उस दिन हक किया था इसलिए उन्होंने दोनों हाथ तोड़ दिए। विंग हंसने लगता है और कहता है, उन्होंने तुम्हारे दोनों हाथ तोड़ दिए क्योंकि तुमने मुझे हक किया था। वेंचो कहता है, नूना आप मेरा मजाक बना रहे हो। विंग कहता है, नहीं मैं तुम्हारा मजाक नहीं बना रहा, मैं तो इसलिए हंस रहा हूँ क्योंकि मुझे लगा वो सिर्फ मुझे पनिशमेंट देते हैं, लेकिन वो तो सबको पनिशमेंट देते हैं। मेरी पनिशमेंट तो फिर भी ठीक थी, कम से कम उन्होंने मेरी हड्डी तो नहीं तोड़ी, लेकिन तुम्हारी तो तोड़ दी। लेकिन गलती भी तुम्हारी है, तुम्हें किसने कहा था कि आके मेरे गले लग जाओ? वेंचाओ कहता है, नूना मुझे भी नहीं पता चला मैंने क्यों आपको हक कर लिया। विंग कहता है, अगर मुझे पता होता कि उस दिन लेंजा नहीं तुम हो, उनसे पहले तो मेरे हाथों पिटते। हाँ लेकिन शायद मैं तुम्हारी ऐसी हालत नहीं करती। वेंचाओ कहता है, नूना ब्रदर ने आपको भी पनिश किया था? विंग कहता है, नहीं, लेकिन चलो छोड़ो इस बात को, तुम यहाँ क्यों आए हो ये बताओ। उन्होंने देखा ना कि तुम मुझसे बात कर रहे हो, फिर उनका गुस्सा आसमान में चढ़ जाएगा। वेंचो अपने मन में कहता है, ये ब्यूटीफुल ओमेगा उस साइको से कितना डरता है, अगर ये मेरा हो जाए तो मैं इससे बहुत प्यार करूँगा। विंग कहता है, क्या हुआ, किस सोच में चले गए, तुमने मुझे बताया क्यों नहीं कि तुम यहाँ क्यों आए हो?
इतने में ही केबिन में किसी की आने की आहट होती है। विंग जल्दी से सोफे में जाकर सो जाता है, क्योंकि उसे अंदाज़ा हो गया था कि जो लैंजा आया होगा, अगर उसने देख लिया कि वो किसी अल्फ़ा से बात कर रहा है, वो फिर एक नई पनिशमेंट खोज लेगा विंग को देने के लिए। इसलिए विंग चुपचाप जाके सोफ़ा में सोने का नाटक करता है। इधर जब वेंचाओ देखता है कि विंग दोबारा जाके सोफे में सो गया, उसे कुछ समझ में नहीं आता कि अचानक विंग को क्या हुआ। लेकिन कुछ समय बाद ही वेंचाओ को पता चल जाता है कि विंग सोने का नाटक क्यों कर रहा है, क्योंकि केविन का दरवाज़ा खोल के लेंजा अंदर आ गया था। वेंचाओ अपने मन में कहता है कि नूना तो बहुत चालाक है, वो बहुत ही चालाकी से सेफ़ हो गई, इधर मैं फंस गया। तभी तो नूना इतने दिनों तक इस साइको के साथ सेफ़ है। अगर कोई और ओमेगा होता तो पता नहीं अभी तक कहाँ पहुँच चुका होता। लेकिन इस ओमेगा के पास ब्यूटी के साथ साथ ब्रेन भी है। इन्हें पता है कि इन्हें अपना ब्रेन का यूज़ कब करना है। ये आराम से किसी भी मुसीबत से निकल सकती हैं और किसी को फंसा के। वेंचो ये सब सोच ही रहा था कि लैंजा उसके सामने आके खड़ा हो जाता है और गुस्से में कहता है कि तुम मेरी कैबिन में क्या कर रहे हो मेरी परमिशन के बिना, और मेरी वाइफ आराम से सो रही है, तुम उसे डिस्टर्ब कर रहे हो। वेंचा कहता है, ब्रदर आप गलत समझ रहे हो, मुझे नहीं पता था कि नूना अंदर है, मैं तो आपसे मिलने आया था माफ़ी के लिए। मैंने उस दिन जो भी किया, प्लीज़ ब्रदर मुझे माफ़ कर दीजिए। वेंचो लैंजा से माफ़ी मांग रहा था और विंग इधर सबको सुन रहा था क्योंकि वो नींद में नहीं था। विंग अपने मन में कहता है, अच्छा तो ये माफ़ी मांगने आया था उस दिन के लिए। लैंजा ने तो इसके दोनों हाथ तोड़ दिए, फिर भी ये माफ़ी मांगने आया है एक हक के लिए। इधर लैंजा वेंचाओ को गुस्से से कहता है, तुम मेरी वाइफ की नींद डिस्टर्ब कर रहे हो, चलो कैबिन से बाहर जाके बात करते हैं। लैंजा वेंचाओ को बाहर लेके चला जाता है। वेंचाओ लैंजा से माफ़ी मांग रहा था और लैंजा कहता है, मुझे पता है कि तुम मुझसे माफ़ी क्यों मांगने आए हो, तुम फिक्र मत करो, मैं किसी भी प्रोजेक्ट को कैंसिल नहीं करूँगा और तुम यहाँ से जा सकते हो। बस मेरी वाइफ से दूर रहो, दोबारा ये शक्ल मेरी वाइफ को मत दिखाना। वेंचा उस ऑफिस से चला जाता है और अपने मन में कहता है, तुम्हें क्या लगता है जो तुमने कहा वो मैंने मान लिया? उस ओमेगा को तो मैं अपना बना के ही रहूँगा, चाहे तुम चाहो या ना चाहो, वो सिर्फ मेरा बन के रहेगा। ऐसे भी इतना खूबसूरत ओमेगा तुम्हारे जैसे साइको के साथ अच्छा नहीं लगता। ऐसा कह के वेंचा अपनी कार में बैठ जाता है और ड्राइवर से कहता है, कार को मेंशन की तरफ चला लो। लैंजा वापस कैबिन में जाता है और विंग के पास जाके बोलता है कि मुझे पता है कि तुम जाग चुके हो, इसलिए उठ जाओ। विंग अपनी मासूम सी आंखें खोलता है और पूछता है, अभी तुम्हें कैसे पता चल जाता है कि मैं नाटक कर रहा हूँ? लैंजा कहता है, क्योंकि तुम्हें नाटक करना ही नहीं आता। लैंजा पूछता है, क्या वो बेवकूफ़ तुमसे कुछ कह रहा था? विंग बहुत ही प्यारा सा पाउट बनाता है और कहता है, अभी तुम जितने समझदार हो वो थोड़ी है जो उसे पता चल जाएगा कि मैं नाटक कर रहा हूँ। मैं तो सोने का नाटक कर रहा था और उसे लगा मैं सच में सोया हुआ हूँ, इसलिए उसने मुझसे बात करने की कोशिश नहीं की, उसने कुछ नहीं बोला मुझसे। विंग को पता था अगर लैंजा को किसी बात पर गुस्सा आया तो उसे समझाना मुश्किल है, इसलिए उसने सोचा कि झूठ बोलना ही सही है।
ऐसा नहीं है कि विंग लेंजा से झूठ बोलना चाहता था, लेकिन उसे पता था कि इस झूठ से किसी का कोई नुकसान नहीं होगा। लेंजा कहता है, बेबी तुमने बहुत ही अच्छा किया कि उसके सामने सोने का नाटक किया। चलो अब जल्दी उठो, हमें बाहर लंच करने के लिए जाना है, फिर मुझे डॉक्टर के पास भी जाना है। विंग घबराता हुआ पूछता है, क्यों, क्या हुआ तुम्हें? तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? तुम्हें कहीं दर्द तो नहीं हो रहा? विंग ने जब सुना कि लेंजा को डॉक्टर के पास जाना है तो वो डर गया था, क्योंकि कहीं ना कहीं वो भी लेंजा को पसंद करने लगा था। वो नहीं चाहता था कि उसके लेंजा को कुछ भी हो। लेंजा जब देखता है कि उसके लिए उसकी वाइफ परेशान हो रहा है तो वो कहता है, बेबी टेंशन मत लो, मैं ठीक हूँ, बस मुझे रेगुलर विटामिन खाने पड़ते हैं। मेरी विटामिन ख़त्म हो गए हैं, इसलिए मुझे डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा और मैं आज सोच रहा हूँ कि तुम्हें भी अपने साथ लेके चलूँ। विंग कहता है, फिर आप ब्रदर सिचन को घर ही क्यों नहीं बुला लेते? लेंजा कहता है, बेबी मुझे विटामिन सिचन ब्रदर नहीं देते, मेरा डॉक्टर कोई और है जिन्होंने मेरा इलाज बचपन में किया था, जब मेरा बचना भी मुश्किल था, जब से मुझे रेगुलर मेडिसिन लेनी पड़ती है, इसलिए चलो अब बाकी की इंक्वायरी बाद में ले लेना। फिर दोनों लंच के लिए चले जाते हैं। ओके गाइस, आज का पार्ट यहीं रखते हैं। Bye, thank you.